दोस्तों, टर्की काफ़ी समय से भारत के पीछे पड़ा हुआ है। वो भारत की खिलाफत करने का इस समय कोई भी मौका नहीं छोड़ रहा है। पाकिस्तान के साथ मिलकर, चाइना के साथ मिलकर, किसी ज़माने में मलेशिया के साथ मिलकर वो भारत के खिलाफ लॉबिंग कर रहा है। किसी भी इंटरनेशनल मंच पर आप चले जाइए, टर्की को बोलने का मौका दीजिए, वो भारत के खिलाफ ज़रूर बोलेगा। खासकर टर्की में जब से एर्दोगान की सरकार आई है, ये व्यक्ति कुछ ज़्यादा ही भारत से नफरत करता है, बेवजह की। मैं आपको बता दूं कि टर्की और भारत की रिलेशनशिप काफ़ी लंबे समय से और बहुत ही अच्छे बने हुए थे, लेकिन इस व्यक्ति ने पूरी रिलेशनशिप ख़राब करके रख दिए हैं। खैर कोई प्रॉब्लम नहीं, ये जिस दिन लड़ेगा हम लोगों को, हमारे फटे में जिस दिन टांग डालेगा उस दिन टांग तोड़ दी जाएगी। तब तक के लिए दोस्तों एक और बहुत ही अच्छी चीज़ सामने आई है। दरअसल आप जानते होंगे Greece और टर्की के बीच का पंगा काफ़ी पुराना पंगा है और कभी ना सुलझने वाला पंगा है। ऐसी परिस्थिति में लगातार Greece अपने आप को ताकतवर बनाने के लिए दूसरे देशों से सहायता मांग रहा है। इसी के साथ साथ वो फ्रांस के साथ फ्रिगेट की डील्स कर चुका है, रफाल्स खरीद रहा है, यानी काफ़ी हद तक टर्की की बढ़ती हुई पावर को रोकने के लिए वो प्रयास किए जा रहा है। लेकिन दोस्तों टर्की भारत की एक मिसाइल के ऊपर काफ़ी समय से फिदा है और वो मिसाइल कोई और नहीं बल्कि हमारी brahmos है, जो कि रशिया और भारत ने ज्वाइंटली डेवलप किया है। ऐसी परिस्थिति में दोस्तों वो किसी भी सूरत में भारत की brahmos को खरीदना चाहता है। brahmos के एनजी वर्जन, जो उसका नेक्स्ट जनरेशन वर्जन आने वाला है एयरफोर्स वाला, उसके लिए भी वो बहुत ज़्यादा इच्छुक है। भारत को कई सारी मिन्नतें कर चुका है कि यार ऐसी कुछ प्रयास कीजिए जिससे कि Rafale के अंदर इसे इंटीग्रेट किया जा सके। और दोस्तों अब बताया जा रहा है, एक्चुअली कुछ खबरें निकल कर आई है उनके हिसाब से वो brahmos की coastal batteries के लिए काफ़ी ज़्यादा उत्सुक है। जी हाँ, इसी की इंक्वायरी करने के लिए Greece की navy ने भारत की navy से संपर्क भी किया है। जी हाँ, वैसे अभी तक किसी भी तरह की कोई ऑफिशियल टॉक इस विषय पर नहीं हुई है, लेकिन बताया जा रहा है कि Greece काफ़ी एक्साइटेड है इसे खरीदने के लिए, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इस समय अगर टर्की कहीं पर डोमिनेट करता है Greece को तो वो navy के मामले में है। टर्की की navy डे बाय डे ताकतवर होती जा रही है, नो डाउट। वहीं Greece की navy इतनी सक्षम फिलहाल नहीं है कि वो टर्किश navy का सामना कर सके। अगर ऐसी परिस्थिति में काउंटर मेजर के लिए brahmos की coastal batteries उसे मिल जाए तो उसका काम बहुत ही आसान हो जाएगा। आप जानते हैं कि यार दुनिया की सबसे फास्टेस्ट सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, इसका इस्तेमाल कई तरीके से किया जा सकता है और ये अचूक है, किसी भी तरह का कोई एयर defence सिस्टम इसे नहीं रोक सकता, टर्की तो बिल्कुल भी नहीं रोक सकता। तो यहाँ पर हमारे पास भी एक ही तीर से दो वार करने के लिए बहुत सॉलिड मौका है। एक तो हम लोग पैसा कमा लेंगे Greece को brahmos बेचकर, दूसरी बात टर्की जो हमारे मामले में बार बार बोलते रहता है उसके दुश्मन को इस तरह का खतरनाक हथियार देकर उसकी भी बोलती बंद कर सकते हैं। जी हाँ, ये बहुत अच्छा समय है, भारत ने इसके ऊपर ध्यान देना चाहिए। वैसे आपका इस पूरे मुद्दे पर क्या मानना है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।